योगी सरकार ने मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana को लेकर एक बड़ी घोषणा की गई। अब सभी बालिकाओं को पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे। बालिकाओं के जन्म से लेकर पढ़ाई तक पच्चीस हजार रुपए योगी सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत दिए जा रहे हैं। योगी सरकार की Kanya Sumangala Yojana के लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाता है, क्या पात्रता होती है, कौन कौन से दस्तावेज चाहिए, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। हाल ही में योगी सरकार ने रक्षाबंधन पर मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत पंद्रह हजार रुपए मिलने वाली राशि को बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए कर दिए गए। योगी बाबा के द्वारा मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के एक लाभार्थी संवाद कार्यक्रम के द्वारा सोलह लाख से ज्यादा बालिकाओं के बैंक खाते में मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana की राशि भेजी गई है। तो आप हमें कमेंट करके बताएं, क्या आपको मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana की राशि आपके बैंक खाते में प्राप्त हुई है या फिर नहीं हुई है। यूपी में बेटियों का विकास मोदी और योगी का प्रयास। सीएम योगी ने बढ़ाई मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana की धनराशि। मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत छह श्रेणियों में जन्म से स्नातक तक पंद्रह हजार रुपए दिए जाते थे, लेकिन अब बेटियों को पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे। साथ ही यूपी सरकार 16 लाख से अधिक बेटियों को इस योजना के अंतर्गत लाभान्वित कर रही है, यानी कि 16 लाख से ज्यादा बालिकाओं को इस मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana का लाभ मिल चुका है। मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है। इस योजना के अंतर्गत बेटी के जन्म से लेकर पढ़ाई तक छह किस्तों के माध्यम से पच्चीस हजार रुपए दिए जाएंगे और अभी तक पंद्रह हजार रुपए दिए जाते थे। मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत बेटी के जन्म से लेकर ही इस योजना का फायदा मिलना शुरू हो जाता है और बालिका के द्वारा कॉलेज में एडमिशन लेने तक इस योजना का फायदा दिया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत कितनी किस्तों से कितने कितने रुपए हर किस्त में दिए जा रहे हैं और योगी सरकार बालिका के जन्म से लेकर पढ़ाई और विवाह तक के खर्च उठा रही है। हाल ही में उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री श्री योगी बाबा के द्वारा 16 लाख बेटियों को लाभान्वित मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत किया गया। योगी सरकार की इस योजना से बालिकाओं को स्वावलंबी बनाने के साथ ही कन्या भ्रूण हत्या और बाल विवाह जैसी कुरीतियों का खात्मा कर रही है। वर्तमान में योगी सरकार बेटियों को Kanya Sumangala Yojana के अंतर्गत पंद्रह हजार रुपए उपलब्ध करवा रही है। अगले वित्त वर्ष यानी कि दो हजार चौबीस पच्चीस में पच्चीस हजार रुपए कर दिए जाएंगे। पंद्रह हजार से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए किए जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश की बेटियों को बड़ी सौगात दी है। बुधवार को लोकभवन में आयोजित मुख्यमंत्री Kanya Sumangala Yojana के लाभार्थी से संवाद के कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने इस योजना की धनराशि में बढ़ोतरी करने की घोषणा की गई है। योजना के तहत उन्होंने कहा कि वित्तीय वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस से Kanya Sumangala Yojana की राशि पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए कर दी जाएगी।
इससे बेटियों को सपना पूरा करने में सुलभता होगी, साथ ही वह शिक्षित और आत्मनिर्भर भी बन सकेंगे। तो साथियों, मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की राशि वित्तीय वर्ष 2024-25 में Kanya Sumangala Yojana की राशि पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए कर दी जाएगी। ये योगी सरकार के द्वारा हाल ही में घोषणा की गई है। इसी घोषणा के साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप सभी का स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लें ताकि आपको सरकारी योजना का फायदा सबसे पहले मिले। साथ ही में कमेंट करके बताएं कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत आपको कितने रुपए अभी तक प्राप्त हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी ने कहा है कि पहले इस योजना के अंतर्गत छह चरणों में पंद्रह हजार रुपए की धनराशि का पैकेज दिया जाता था, लेकिन अगले साल से बेटी के जन्म लेते ही उसके अभिभावक के खाते में पांच हजार रुपए धनराशि हस्तांतरित की जाएगी। इसी तरह जब बेटी एक वर्ष की होगी तो दो हजार रुपये, वहीं बेटी के पहले क्लास में जाते ही तीन हजार रुपये, छठी क्लास में प्रवेश लेने पर तीन हजार रुपये, वहीं नौवीं क्लास जाने पर पाँच हजार रुपये और अगर बेटी स्नातक या फिर डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट का कोई कोर्स करेगी तो उसके खाते में सात हजार रुपये की धनराशि हस्तांतरित की जाएगी। सीएम योगी ने कहा कि आज प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के माध्यम से सोलह लाख चौबीस हजार बेटियों को लाभ मिल रहा है, यानी कि सोलह लाख चौबीस हजार से ज्यादा बालिकाओं को मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत छह किस्तों के माध्यम से पंद्रह हजार रुपए मिल रहे हैं और वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस से पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे। तो आइए दोस्तों, आप सभी को बता दें कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की हर किस्त लेने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और कौन सी किस्त कब दी जाती है और ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाता है। ऑनलाइन फॉर्म भरने का कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री में आप फॉर्म भर सकते हैं। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की पहली किस्त मिलती है उस समय बालिका को दो हजार रुपए एक साथ मिलते हैं। वहीं वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में पाँच हजार रुपए दिए जाएंगे और पहली किस्त के लिए बालिका की नवीनतम फोटो, आवेदक के साथ बालिका की संयुक्त फोटो निर्धारित प्रारूप पर शपथ पत्र फॉर्म में भरकर जमा करवाना होगा। साथ ही बालिका के जन्म प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी भी जमा करवानी होगी, तब आपको पहली किस्त दी जाएगी। और पहली किस्त में वर्तमान में दो हजार रुपये मिल रहे हैं और वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में पाँच हजार रुपये मिलेंगे। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की दूसरी किस्त बालिका के एक वर्ष पूर्ण तक के टीकाकरण के उपरांत दी जाएगी, यानी कि एक साल का टीकाकरण पूर्ण हो जाएगा उसके बाद में किस्त दी जाएगी। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की तीसरी किस्त की हम बात करें तो कक्षा प्रथम में बालिका के प्रवेश के उपरांत दो हजार रुपए दिए जा रहे हैं और वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में तीन हजार रुपए दिए जाएंगे। इस तीन नंबर किस्त के लिए बालिका की नवीनतम फोटो, आवेदक के साथ बालिका की संयुक्त फोटो, निर्धारित प्रारूप पर, पर शपथ पत्र, साथ ही कक्षा पहली में प्रवेश लेने का प्रमाण पत्र, अगर बालिका का आधार कार्ड बन जाता है तो आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगाकर तीसरी किस्त ले सकेंगे। वहीं चार नंबर किस्त की हम बात करें तो कक्षा छह में बालिका के प्रवेश के उपरांत वर्तमान में दो हजार रुपए एक साथ दिए जा रहे हैं और वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में तीन हजार रुपए दिए जाएंगे। इस चार नंबर किस्त के लिए बालिका की नवीनतम फोटो, आवेदक के साथ बालिका की संयुक्त फोटो, निर्धारित प्रारूप व शपथ पत्र, साथ ही कक्षा छठी में प्रवेश लेने का प्रमाण पत्र और आधार कार्ड की स्कैन प्रतिलिपि जमा करवाने पर चार नंबर किस्त दी जाएगी। इसी के साथ मुख्यमंत्री Kanya Sumangala योजना की पांच नंबर किस्त कक्षा नौ में बालिका के प्रवेश लेने के बाद में दी जाएगी और वर्तमान में तीन हजार रुपए दिए जा रहे हैं। वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में पांच हजार रुपए दिए जाएंगे। पांच नंबर किस्त लेने के लिए आवश्यक दस्तावेज बालिका की नवीनतम फोटो, आवेदक के साथ बालिका की संयुक्त फोटो, निर्धारित प्रारूप पर शपथ पत्र, कक्षा नौ में प्रवेश लेने का प्रमाण पत्र और आधार कार्ड की प्रतिलिपि जमा करवाने पर पांच नंबर किस्त दी जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री Kanya Sumangala योजना की छह नंबर किस्त के वर्तमान में पांच हजार रुपये मिल रहे हैं और बालिका जब दसवीं बारहवीं उत्तीर्ण कर लेती है तो उसके बाद में पाँच हजार रुपये दिए जा रहे हैं और वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में सात हजार रुपये दिए जाएंगे। छह नंबर किस्त के लिए बालिका की फोटो, आवेदक के साथ बालिका की संयुक्त फोटो, निर्धारित प्रारूप पर शपथ पत्र, कक्षा दस या फिर बारहवीं की प्रमाण पत्र या फिर मार्कशीट की कॉपी, संस्था की आईडी कार्ड, बालिका के द्वारा डिग्री या फिर डिप्लोमा में प्रवेश लेने के बाद में प्रवेश शुल्क की रसीद, साथ ही आधार कार्ड की प्रतिलिपि जमा करवाने पर छह नंबर किस्त के वर्तमान में पाँच हजार रुपये और वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में सात हजार रुपये दिए जा रहे हैं। योगी सरकार की मुख्यमंत्री Kanya Sumangala योजना के लिए पात्र कौन है? तो लाभार्थी का परिवार उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए। केवल उत्तर प्रदेश के स्थायी निवासी परिवार को इस योजना का लाभ मिलता है। निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, चाहे वो आधार कार्ड हो, वोटर पहचान पत्र हो, विद्युत या फिर टेलीफोन का बिल हो या फिर स्थायी निवासी प्रमाण पत्र हो। साथ ही केवल उन्हीं परिवारों को इस योजना के अंतर्गत लाभ मिलता है जिनके परिवार की वार्षिक आय तीन लाख रुपए तक है। किसी परिवार की अधिकतम दो बच्चियों को इस योजना के अंतर्गत लाभ मिलता है और परिवार में दो बालिकाओं तक ही इस योजना के अंतर्गत लाभ दिया जाता है। साथ ही परिवार में अधिकतम दो बच्चों तक ही इस योजना का लाभ दिया जाता है। अगर तीन बच्चे हैं परिवार में तो इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Kanya Sumangala योजना के अंतर्गत अगर कोई जुड़वा बालिकाएं हैं तो उनमें तीन बालिकाओं तक फायदा दिया जा सकता है। अगर आप योगी सरकार की मुख्यमंत्री Kanya Sumangala योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री में भर सकता है। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नागरिक सेवा के अंदर यहाँ आवेदन करें, इस पर हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद में इस तरह से एक रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर I agree में सहमत तो इसे सेलेक्ट कर लेना है और जारी रखें पर क्लिक कर देना है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन पहले से हुआ है तो आप अपनी यूज़र आईडी पासवर्ड टाइप करके लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका रजिस्ट्रेशन पहले से नहीं है तो आपको I agree मैं सहमत हूँ, कंटिन्यू जारी रखें पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में इस तरह से एक रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। इस रजिस्ट्रेशन पेज को पूरा भरना होगा। सबसे पहले हमें भरना है कि बालिका के साथ में आवेदन करने वाले का क्या संबंध है, फादर है, मदर है, गार्जियन है या फिर खुद है। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं फादर। उसके बाद में आवेदक का मोबाइल नंबर क्या है, मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद में आवेदन करने वाली बालिका का नाम क्या है, यहाँ पर बालिका का नाम लिखेंगे, first name, middle name, last. उसके बाद में आवेदक के माता या फिर पिता का नाम यहाँ पर टाइप करेंगे, first name, last name, middle name.
उसके बाद में पूछा गया कि लाभार्थी के परिवार में टोटल कितने बच्चे हैं, तो यहाँ पर बच्चों की संख्या टाइप कर देना है, एक या फिर दो। दो से अधिक अगर हैं तो इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। उसके बाद में आवेदन का प्रकार क्या है, ग्रामीण है, शहरी है। उसके बाद में यहाँ से जिला सेलेक्ट करेंगे, ग्राम पंचायत ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करेंगे, विलेज का नाम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे या फिर टाइप करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हमें पासवर्ड टाइप करना है, जिस तरह से एक दो तीन हैश एट the rate, इस तरह से हमें दो बार सेम पासवर्ड टाइप करना है। उसके बाद में I am resident of Uttar Pradesh इसे सेलेक्ट करेंगे और annual income of family low R S तीन लाख, यानी कि हमारे परिवार की वार्षिक आय तीन लाख रुपए से कम है, ये कैप्चा कोड टाइप करेंगे और सेंड एसएमएस ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो हमने जो भी यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप किया है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर टाइप करके वेरीफाई कर देना है और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद में फिर से हमें लॉगिन पेज पर आ जाना है। हमने अभी जो रजिस्ट्रेशन किया है हमारे मोबाइल नंबर पर लॉगिन आईडी मिल जाएगी, पासवर्ड अभी हमने टाइप किए वो टाइप करेंगे, कैप्चा कोड टाइप करेंगे और लॉगिन पर क्लिक करके इस तरह से ये रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म खुद नहीं भरना आता है तो आप अपने नज़दीक किसी भी जन सुविधा केंद्र पर जाकर मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना का फॉर्म भरवा सकते हैं। और फॉर्म भरने के बाद में वित्त वर्ष 2024-25 में हमें एक बालिका के पच्चीस हजार रुपये मिलेंगे, वहीं दो बालिका के पचास हजार रुपये मिलेंगे। उम्मीद करते हैं दोस्त जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।